अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स आज हम जो दो रिमेनिंग अप्रोचेज़ को डिस्कस करते हैं, तो सेकंड अप्रोच है डाई इलेक्ट्रिकल अप्रोच। तो ये जो डाई इलेक्ट्रिकल अप्रोच है, जो सेकंड अप्रोच है, ये डिफरेंट अप्रोच है, क्रिटिकल डिफरेंट अप्रोच है टू critical thinking की। तो इस अप्रोच को हम क्यों इस्तेमाल करते हैं? इस अप्रोच को हम इस्तेमाल करते हैं to discover issue, what issue exist, मतलब ये डिस्कवर करने के लिए कि इशू क्या है, इसका अल्टरनेटिव क्या है और इसका एवेल्यूएटिव क्राइटेरिया क्या है जो अप्लाई किया जा सकता है इशू को एड्रेस करने के लिए। एवेल्यूएटिव क्राइटेरिया होता है मतलब इसका तशख़ीसी मेयार क्या है जो इशू को जो एड्रेस करने के लिए, मतलब इशू को पेश करने के लिए जो अप्लाई किया जा सकता है। और इस अप्रोच में जो जजमेंट होती है वो क्या होती है, सस्पेंस में होती है। तो इसके लिए एक पॉपुलर टर्म इस्तेमाल की जाती है सस्पेंशन ऑफ जजमेंट। तो ये जो अप्रोच है ये ज़्यादातर बिजनेस रिलेटेड प्रॉब्लम को हल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और जो लो लेवल पे जो critical thinking की ये अप्रोच है, इसको तब इस्तेमाल किया जाता है जब लोग ये फ़ैसला करते हैं कि हम शाम कैसे गुजारेंगे, मतलब क्या वो मूवी देखने जाएंगे या फिर कौन सी मूवी देखने जाएंगे, और उसके अलावा और क्या क्या करना है, मतलब what else is there to do, मतलब इसके अलावा मूवी देखने के अलावा क्या करना है, क्या वो पहले खाएंगे या फिर क्या इन्हें शो के बाद खाना चाहिए, ई टी सी। तो ये है ये है डायलेक्टिकल अप्रोच। तो अब हम थर्ड अप्रोच को देखते हैं, डिस्कस करते हैं। तो थर्ड थर्ड अप्रोच है रिटोरिकल अप्रोच। रिटोरिकल अप्रोच। तो ये जो थर्ड अप्रोच है critical thinking, ये काफ़ी पावरफुल अप्रोच है और इसमें जो लोग अपने आइडियाज़ और जो एविडेंस पेश करते हैं ये किसी जो पावरफुल ज़राए से पेश करते हैं, मतलब इनमें जो एविडेंस होती है, इनकी जो एविडेंस होती है, उनकी जो आइडियाज़ होते हैं, इसमें कोई पावर होती है। और किसी भी कंट्रोवर्शियल कंट्रोवर और कोई भी कंट्रोवर्शियल इशू हो उस पर क्या होता है, एक होल्ड होता है। कंट्रोवर्शियल इशू मत, मतलब कैपिटल पनिशमेंट, मतलब सज़ाए मौत जो होती है, इसके ऊपर क्या होता है, एक पावरफुल जो होती है, पावरफुल एविडेंस होती है। या फिर मर्सी किलिंग होती है, मतलब तकलीफ़ से निजात दिलाने के लिए कत्ल होता है, तो इसके पीछे भी क्या होती है, एक जो इन्फ्लुएंस मतलब पावर ताकत की जो एविडेंस होती है। और इसके अलावा जो कंट्रोवर कंट्रोवर्शियल इशू है, जो होमोसेक्स है या फिर अबार्शन अबार्शन वगैरह है, तो इसमें क्या तो इसमें क्या होती है, एक पावरफुल एविडेंस या फिर आइडियाज़ होते हैं इनके पीछे। तो लोग क्या कहते हैं, ये एविडेंस को प्रेजेंट करते हैं, एविडेंस प्रेजेंट करते हैं या फिर आर्गूमेंट्स प्रेजेंट करते हैं, क्या करने के लिए, अपने पॉइंट ऑफ व्यू को सपोर्ट करने के लिए।
और जो थिंकिंग प्रोसेस होता है वो रिवॉल्व करता है around identifying the best evidence and argument. क्या करने के लिए? To support the claim or conclusion. मतलब जो दावा होता है या फिर कंक्लूजन को सपोर्ट करने के लिए जो थिंकिंग प्रोसेस होता है वो कहता है जो बेस्ट एविडेंस और आर्गूमेंट्स के गिर्द रिवॉल्व करता है। तो इस अप्रोच को हम कहते हैं रिटोरिकल रिटोरिकल अप्रोच।